Hello everyone, RIMC maths की जो एक कॉन्सेप्ट सीरीज चल रही है आज उसका डे टू है। डे वन में मैंने आपको यूनिटरी मेथड के बारे में बताया था और उस पर बेस्ड हम लोगों ने क्वेश्चन भी किया था। I hope कि आपको ये वीडियो बड़ा अच्छा लगा होगा। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज मैं लेने जा रहा हूँ फ्रैक्शन। I know कि fraction is nothing but something upon something. जब आप ये लिखते हो ना हाफ, ये एक फ्रैक्शन है, ओके। लेकिन ये हाफ क्या है? किसी चीज़ का हाफ होगा ना, किसी क्वांटिटी का हाफ होगा, किसी कंप्लीट चीज़ का हाफ होगा। तो कोई भी कंप्लीट चीज़ को हम लोग वन से रिप्रेजेंट करते हैं। एनी कंप्लीट एंटिटी और any complete thing is represented by one. इसी फ्रैक्शन को आगे आने वाली कॉन्सेप्ट्स क्लासेस में हम लोग परसेंटेज से भी रिप्रेजेंट करेंगे, बट फिलहाल मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस वन का ये हाफ पार्ट है, ठीक है। अगर मैं वन बाई फोर्थ लूंगा तो वन बाई फोर्थ वन का वन बाई फोर्थ, ठीक है, समझ रहे हो ना। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस तरीके से आपको एक पूरा पिज़्ज़ा बना के दिखा दूं और इसको फोर इक्वल पार्ट्स में इसको कट कर लूं, so this individual part is going to be one by fourth, मतलब चार हिस्सों में से एक हिस्सा, ओके। तो बेसिकली मैं क्या चाहता हूं ना, मैं आपको आज positive approach of positive approach of fraction बताना चाहता हूं, which is very important. Positive approach of fraction, ठीक है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जैसे कि कोई भी कंप्लीट चीज अपने आप में वन है, ओके। और अगर आपसे पूछा जाए कि आप आपने किसी भी चीज में अगर हाफ लेस करना है, हाफ लेस हाफ लेस करना है मतलब आप उसको सब्ट्रैक्ट ना करते हुए डायरेक्टली आप पॉजिटिव अप्रोच से आप हाफ लिख सकते हैं, ओके। हाफ आया कैसे? आया ऐसे ही वन माइनस हाफ करके ही आया है ये हाफ, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि कोई चीज़ थ्री बाई फोर आपको रिड्यूस करनी है, तो आप थ्री बाई फोर रिड्यूस करने का मतलब क्या है, डायरेक्टली आप इसको फुलफिल करने के लिए जो रिमेनिंग है वो लिख सकते हैं। थ्री बाई फोर कम करना है तो बचेगा कितना, वन बाई फोर, क्योंकि three by four plus one by four one बनाता है, तो सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है। ये तो वही बात हो गई कि अगर आपके पास कोई चीज़ हंड्रेड है और आपने अगर एट्टी लेस करना है उसको तो रिमेनिंग ट्वेंटी बचेगा। यही हम परसेंटेज वाले कॉन्सेप्ट में समझेंगे। तो do remember this positive approach of fraction which is very important, okay. अगर मैं बोलूंगा कि, कि मुझे किसी चीज़ को फोर बाई फाइव लेस करना है, तो फोर बाई फाइव लेस करना है तो कितना बचेगा, कितना बचेगा, तो one minus four by five करोगे तो it will come one by five, okay. Based on this concept आइए एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप RIMC olympiad की तैयारी करना चाहते हैं which is totally international olympiad पर बेस्ड है, तो इसकी तैयारी करने के लिए आप हमारा ऑनलाइन कोर्स अवेल कर सकते हैं जो कि एक रिकॉर्डेड सेशन के रूप में आपको देखने को मिलेगा। Defence Officers Academy का ऐप ज़रूर डाउनलोड करना और उसको as a student login करते हुए नीचे दिए गए नंबर्स पे संपर्क कीजिएगा, हम आपको एक कोर्स अवेल करवाएंगे, ओके। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। ये RIMC का सवाल है, ओके। और, और इसमें क्या पूछा गया है, Harold made a plum pie to take on a picnic. तो उस प्लम पाई को कंप्लीटली हमने क्या मान लिया है, उस प्लम पाई को हमने मान लिया है वन। आगे दिया है he was able to eat one fourth of the pie, तो कितना खाया उसने? वन फोर्थ खाया, तो बचेगा कितना रिमेनिंग? हमें रिमेनिंग में फोकस करना है। वन फोर्थ चले गया, बचेगा कितना? थ्री फोर्थ। क्या आपको ये समझ में आ रहा है? बचा कितना? थ्री फोर्थ बचा। ओके, तो सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं, सीधे आ सकता है। And he left the rest for his friend, और ये जो थ्री फोर्थ है उसने अपने फ्रेंड के लिए रख दिया। उसके बाद मूस आया, moose came by and ate one third. Moose ने क्या करा? वन थर्ड खा लिया। अब ध्यान से देखना, अगर उसने वन थर्ड खा लिया तो कितना बचा ना बेटा इसका रिमेनिंग का? तो वन थर्ड खा लिया तो आप पहले वन थर्ड निकालोगे इसका, फिर उसको सब्ट्रैक्ट करोगे। इट्स बेटर कि आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, वन थर्ड खाया तो कितना बचा? बचा टू थर्ड, तो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो two third, two third of three by four, तो ये कितना जगह, यह जगह वन बाई टू, मतलब अब हाफ बच गया। इसी को कहते हैं positive approach of percentage. One third subtract करने से अच्छा डायरेक्टली आप टू थर्ड निकालो उसका। ओके, नहीं तो आप पहले वन थर्ड निकालते फिर वन से सब्ट्रैक्ट करते। अच्छा, उसके बाद of what Harold left behind after that a porcupine ate. अब पॉर्क्यूपाइन आया, पॉर्क्यूपाइन ने कितना खाया? वन थर्ड खा लिया। One third of what Moose left, that is one by two. One third खाया तो बचा कितना? टू थर्ड। तो टू थर्ड किसका? जो हाफ बचा हुआ था, ये कितना आ गया? ये आ गया वन थर्ड आ गया, वन थर्ड आ गया। अब पूछा क्या जा रहा है आपसे क्वेश्चन में, how much of the original pie still remained after the porcupine left. तो ओरिजिनल में से कितना बचा है? वन थर्ड बचा है। That is the answer. अब आप क्या ये बात मान सकते हो कि ये क्वेश्चन ओलंपियाड बेस्ड क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ओलंपियाड बेस्ड जो RIMC का पेपर है उसमें ये क्वेश्चन आया है। ओके, तो बेसिकली अगर आप इस पॉजिटिव अप्रोच को ध्यान में रखेंगे, इवन यही पॉजिटिव अप्रोच अभी हम फ्रैक्शन में भी करने वाले हैं, तो आपको आपकी जो मैथ्स है और जो कैलकुलेशन है वो बहुत ईजी हो जाएगी। ओके, तो हमने क्या किया, प्लम पाई अगर कंप्लीटली वन है, वन बाई फोर्थ अगर उसने खाया तो हमने उसका थ्री बाई फोर्थ निकाल लिया, थ्री बाई फोर्थ ऑफ। ओके, अगर वन बाई थर्ड सब्ट्रैक्ट करना है तो डायरेक्टली टू बाई थर्ड निकाल लो। ओके, तो this is the approach. I hope कि आपको ये अप्रोच समझ में आई होगी और इसी तरीके के कॉन्सेप्ट वाले वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। टारगेट हमारा RIMC है, तो एक महीने के लिए ये सारे छोटे-छोटे वीडियोस मैं आपके सामने लाता रहूँगा। अच्छा लगेगा तो ज़रूर कमेंट करना और इससे related detailed video, full video आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देखने को मिलेंगे। That's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।